दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का भी इंटरनेट डेटा बहुत जल्दी खत्म हो जाता है और आपको पता नहीं चलता है कि हमारे फ़ोन का जो डेटा है वो कहाँ खत्म हो गया, कैसे खत्म हो गया, ये आपको कुछ भी पता नहीं चल पाता है। और कई लोगों का तो ये भी प्रॉब्लम है कि भाई हम अपने फ़ोन को सिर्फ आधा एक घंटा चलाते हैं और हमारे फ़ोन का जो इंटरनेट है फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा खत्म हो जाता है। तो इस video में मैं आपको आपके फ़ोन के कुछ ऐसे Hidden Settings के बारे में बताने वाला हूँ जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन में अगर दिन रात में इंटरनेट यूज कीजिएगा फिर भी आपके फ़ोन का इंटरनेट डेटा खत्म नहीं होगा, क्योंकि हमारे फोन के अंदर कुछ ऐसे Hidden Settings होते हैं जो हमारे फोन के इंटरनेट को बहुत ज्यादा कंज्यूम करते हैं। आपने एक चीज नोटिस किया होगा, अगर गलती से आप अपने रात में इंटरनेट को ऑन कर कर छोड़ देते हैं और आप कुछ अगर यूज भी नहीं करते हैं फिर भी आपकी फोन का जो इंटरनेट है फिफ्टी परसेंट तक खत्म हो जाता है। तो वो कैसे होता है, कहाँ कंज्यूम होता है, आपको मैं सब बताऊंगा और आपको अपने फोन के अंदर उसे बंद करना होगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं, कौन सा सेटिंग्स है, उसे कैसे यूज करना है। तो video को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा क्योंकि एक एक सेटिंग्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको एक भी स्टेप मिस नहीं करना होगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और video को एक लाइक कर दें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं Tech Shivam Soni YouTube channel. तो चलिए दोस्तों सेटिंग्स के बारे में जानते हैं कि किस तरीके से आप अपने फोन के इंटरनेट डेटा को सिक्योर कर सकते हैं, यानी कि बचा सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने फोन के सेटिंग्स के अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम है अबाउट फोन। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अबाउट फोन के अंदर आ जाना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम है M I U I version. ये आपके फोन में अबाउट वर्जन से भी हो सकता है, तो आप अपने फोन में देख लीजिएगा, ठीक है। इस पर आपको सात बार टैप करना है। सात बार टैप करने के बाद आपके फोन में एक नया सेटिंग्स आ जाएगा जिसका नाम है Developer Options. यहाँ पर देख सकते हैं you are now a developer. आपके फोन में ये हिडन होता है, तो आपको यहाँ से सात बार टैप करना है। उसके बाद आपके फोन में Developer Options के नाम से एक नया सेटिंग्स आ जाएगा। तो डायरेक्टली यहाँ पर डायरेक्टली बैक चले जाना है। बैक आने के बाद आपको अपने फोन के सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम है एडिशनल सेटिंग्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम है Developer Options. देख सकते हैं ये हमारे फोन के अंदर हिडन होता है, आपको इसके अंदर आ जाना है। यहाँ पर आपको बहुत सारे सेटिंग देखने को मिल जाएंगे, लेकिन इसमें कुछ ऐसे भी सेटिंग्स होते हैं जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फोन के इंटरनेट डेटा को सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं। तो वो कैसे होगा, तो video को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे फर्स्ट सेटिंग्स के बारे में। उसके लिए यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम है always keep mobile data on. यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका मतलब तो आप समझ ही गए होंगे कि आपके जो फोन का इंटरनेट डेटा है वो ऑलवेज ऑन रहता है। अगर आप अपने फोन का इंटरनेट भी बंद कर देंगे ना, फिर भी आपके फोन में ये डेटा ऑन रहेगा और बैकग्राउंड में प्रोसेसिंग में रहेगा। और आपके फोन का इंटरनेट कब खत्म हो जाएगा, कैसे कंज्यूम होगा, आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले इस सेटिंग्स को यहाँ से बंद कर देना है। इसके बाद अगर आप अपने फोन में इंटरनेट को बंद करते हैं तो आपके बैकग्राउंड में इंटरनेट कंज्यूम नहीं होगा। अगर ये ऑन रहेगा तो बैकग्राउंड में भी आपके फोन का इंटरनेट कंज्यूम होते रहेगा और आपको कुछ भी पता नहीं चल पाएगा कि कैसे खत्म हो गया। कभी-कभी आपने एक चीज नोटिस भी किया होगा कि आप अपने फोन के इंटरनेट को बंद करते हैं फिर भी आपके फोन का इंटरनेट धीरे-धीरे कंज्यूम होता है, लेकिन आपको कुछ भी पता नहीं चल पाता है। तो इसी वजह से आपके फोन का इंटरनेट बहुत जल्दी खत्म हो जाता है। तो ये सेटिंग्स आप अपने फोन में बंद कर दीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे सेकेंड सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए यहाँ पर आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, थोड़ा ऑन चाहिएगा तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे फोन में स्टैंडर्ड लिमिट पर सेट होता है, जिससे क्या होता है कि आप अपने फोन में दो तीन एप्लीकेशन तो हमेशा यूज करते ही होंगे जो आपके रिसेंट फाइल में होता है। जाहिर सी बात है सब कोई अपने फोन में यूज करता है दो तीन एप्लीकेशन। वो क्या करते हैं कि आपके फोन के बैकग्राउंड में प्रोसेसिंग में रहते हैं और आपके फोन का जो इंटरनेट है धीरे धीरे कंज्यूम करते रहता है और आपके फोन का इंटरनेट बहुत जल्दी खत्म हो जाता है। क्योंकि अगर हम अपने फोन में कोई भी एप्लीकेशन यूज करते हैं, गेम खेलते हैं, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम कुछ भी चलाते हैं, तो हमारे फोन के वो अगर रिसेंट में रह जाता है तो आपके फोन का इंटरनेट बहुत जल्दी खत्म हो जाता है और आपको खुद पता नहीं चलेगा कि हमारे फोन का इंटरनेट कैसे खत्म हो गया। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिलेंगे, standard limit, no background process, at most one process, two process, three point four. तो यहाँ पर आपको करना क्या है, नो बैकग्राउंड प्रोसेस पर नहीं करना है, यहाँ पर आपको एट मोस्ट वन प्रोसेस पर सेट कर देना है। इससे क्या होगा कि आप अपने फोन में कोई भी एप्लीकेशन यूज कीजिएगा तो जितने भी आपके फोन का फोकस है सिर्फ उसी फोन, उसी एप्लीकेशन पर जाएगा। उससे क्या होगा कि जितना आपके फोन का वो एप्लीकेशन यूज करेगा उतना ही आपके फोन में इंटरनेट खत्म होगा, बाकी बैकग्राउंड में आपका कोई भी इंटरनेट कंज्यूम नहीं कर पाएगा। अगर आप अपनी रिसेंट फाइल में दो तीन एप्लीकेशन ओपन करके रखे हैं तो बैकग्राउंड में कोई भी आपका इंटरनेट कंज्यूम नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पर आपको एट मोस्ट वन प्रोसेस कर कर ही रखना होगा, ठीक है। तो ये सेटिंग्स आप अपने फोन में जरूर कर लीजिएगा। अब यहाँ पर हम बात करेंगे थर्ड सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए यहाँ पर आपको करना क्या है, ऊपर में आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है डोंट कीप एक्टिविटी. यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे फोन के अंदर बंद रहता है, लेकिन आपको अपने फोन के अंदर इसे बंद नहीं करना है, इसे यहाँ से आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद क्या होगा कि आपके फोन में जितने भी एप्लीकेशन है वो बैकग्राउंड में इंटरनेट कंज्यूम नहीं करेंगे, क्योंकि हम अपने फोन में पचास साठ एप्लीकेशन रखते हैं, लेकिन क्या होता है कि जितने भी आपके फोन में एप्लीकेशन है जैसे प्राइम वीडियो हो गया, हॉटस्टार हो गया, व्हाट्सएप हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, वो आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में इंटरनेट को कंज्यूम करता रहता है और आपके फ़ोन का इंटरनेट कैसे खत्म हो जाएगा आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, डोंट डोंट कीप एक्टिविटी को यहाँ से ऑन कर देना है। इससे आपके फ़ोन के अंदर कोई भी एक्टिविटी नहीं होगा और आपके फ़ोन का जो इंटरनेट है वो बचेगा, खत्म नहीं होगा। तो ये सेटिंग्स आप अपने फ़ोन में जरूर कर लीजिएगा। अब यहाँ पर हम बात करेंगे फोर्थ सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम है शो बैकग्राउंड एनआरएस। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे फोन के अंदर बंद रहता है, लेकिन आपको अपने फोन के अंदर कभी भी इसे बंद कर कर नहीं रखना चाहिए, आपको इसे ऑन कर देना है, ठीक है।
इससे क्या होगा कि आपके फोन में जितने भी बैकग्राउंड में एप्लीकेशन है वो कहीं भी रन नहीं करेंगे। इससे आपके फोन का जो इंटरनेट है बहुत ज्यादा सिक्योर रहेगा। नीचे आप पढ़ भी सकते हैं, लिखा हुआ है show app not responding dialog from background app, यानी कि आपके फोन के बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन रन नहीं करेगा और आपके जो फोन का इंटरनेट है कभी भी खत्म नहीं होगा। इससे आपके फोन का इंटरनेट भी बचेगा और आपके फोन का बैटरी भी बचेगा। अगर आपके फोन का बैटरी भी बहुत जल्दी खत्म होता है तो आपको इस सेटिंग्स को अपने फोन के अंदर ऑन कर देना है। इससे बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन रन नहीं करेगा। जितने भी आपके फोन में प्रोसेसिंग होते हैं वो सारे बंद हो जाएंगे। आपके सिस्टम का हो गया, एप्लीकेशन का हो गया, या फिर कोई आप वेबसाइट के अंदर गए तो बैकग्राउंड में वो रन नहीं करेंगे। अगर आप डायरेक्टली यहां से अगर कट कर देते हैं, रिसेंट फाइल से हटा देते हैं, तो वो बैकग्राउंड में कहीं भी रन नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे फोन के अंदर बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं जो कि बैकग्राउंड में रन करते हैं, जैसे कि व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ये सारे एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन करते रहते हैं और आपके फोन का इंटरनेट बहुत जल्दी खत्म हो जाता है। तो इस सेटिंग्स को अपने फोन में जरूर ऑन कीजिएगा। तो ये चार सेटिंग्स से आप अपने फोन के इंटरनेट को बहुत ज्यादा सिक्योर कर सकते हैं। और इसके बाद आप अपने फोन में दिन रात भी इंटरनेट यूज कीजिएगा ना, फिर भी आपके फोन का इंटरनेट जल्दी खत्म नहीं होगा। तो ये चारों सेटिंग्स आप अपने फोन में एक बार जरूर ट्राई कर लीजिएगा। तो I hope कि आपके लिए video बहुत ज्यादा यूजफुल साबित हो। तो video को लाइक कर दे, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट video में।